दही बड़ों की अगर हम बात करें तो आपने देखा होगा कि वो पानी को ही अपने अंदर ले लेती हैं, जज्ब कर लेती हैं। वही फुल्कियाँ जब हमारे जिस्म में जाएंगी तो हमने बॉडी में पानी उतना डाला नहीं होगा जितना वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेंगी। पहला कॉन्सेप्ट ये है कि खाली पेट पानी पीना चाहिए, दूसरा चलता है कि खाली पेट पानी नहीं पीना चाहिए। अच्छा, पहले अगर हम ग्रीन टी की बात करें तो जैसे मैंने कहा अगर पेट खाली है 95% चांसेस हैं कि आपकी बॉडी का जितना हेल्दी गट है ये उसको भी ख़राब करेगा। इवन दही से डायरिया के उन्हें चांसेस होते हैं। सुबह उठते ही बेड टी और बेड कॉफ़ी का जो रिवाज है ये काफ़ी कॉमन रहता है, लेकिन इसके नुकसानात जो हैं हम उससे अवेयर नहीं होते। सबसे पहले तो आप सबको रमज़ान बहुत मुबारक हो कि हमने जो है वो रमज़ान में स्टेप किया है और उसकी जो है वो लाइफ कैसे होगी, किस तरह से हम उसको बेहतर कर सकते हैं। क्योंकि जब भी रमज़ान आता है हम उसके लिए बड़े एक्साइटेड होते हैं कि रमज़ान ने आना है और हमने उसमें जो है या तो गोल रखा हुआ होता है अपना वज़न कम करना है, या वज़न हमने अपना ज़्यादा करना है, या दूसरा गोल हमारा एंड पे ये आता है कि जी बस रमज़ान सस्टेन करके अच्छा गुजार लें, वही बेहतर है। तो मैं ये ख़ुद तो बात करूँगी, लेकिन मैं चाहूँगी कि अगर आप लोगों के कोई भी क्वेश्चंस हों, कहीं पे भी हों, तो आप लोग कर सकते हैं उसको, हम बिल्कुल जो है वो ले सकते हैं, इस चीज़ को इंक्लूड करेंगे। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे ये, मैं आप लोगों से सवाल करती हूँ, इससे पहले आप लोग मेरे से करें, मैं कर लेती हूँ ताकि मेरी बचत हो जाए, आप लोग ज़रा कम ही करें। पहला सवाल मेरा ये है कि रमज़ान के जो आपने कुछ दिन गुजार लिए हैं, वो दिन आप लोगों के कैसे गुजरे?
बहुत अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी।
किस लिहाज से यानी आप यानी
लिहाज हम बात डाइट पे कर रहे हैं, इबादत पे हम कुछ देर बाद आ जाएंगे, लेकिन फ़िलहाल डाइट के हवाले से कैसे गुजरे आपके दिन?
हम तो
बहुत अच्छे, खाया पिया, ऐश की, मज़े किए, क्या क्या। अच्छा ये बताएं, पकौड़े समोसे किस किस ने खाए?
कम खाए।
वेरी गुड, एक अच्छी रेशो हमें यहाँ से पकौड़ों समोसों की मिल गई है जिस पे हम जो है वो रिलाई कर सकते हैं कि चलो जी हम भी उन शहीदों में शामिल हैं जिन्होंने पकौड़ों का इस्तेमाल तो कम अज़ कम किया। <laughs> अच्छा, हेल्दी डाइट इन रमज़ान पे हम बात कर रहे हैं। जब रमज़ान की बात आती है तो सबसे पहले हमारे माइंड में कुछ चीज़ें आती हैं जिसमें एक रोज़ा आता है, एक नींद आती है, दूसरा वज़न कम करना आता है, और तीसरा हमारे माइंड में जो चीज़ आती है वो ये आती है कि बाय the and Eid तक हमने कुछ गोल्स अपने अचीव करने हैं। हर बंदे ने अपने अपने अलग गोल्स बनाए हुए होते हैं, क्योंकि बाकी ग्यारह महीने हमें लगता है कि एक जैसे हैं, ये एक अलग है। अब इसमें हम जैसे जैसे एक्साइटेड होते हैं इस महीने के लिए, हम करते क्या हैं, अपने गोल्स बनाते तो हैं लेकिन हम उनको ख़राब भी बनाते हैं। हम उसी बारे में बात कर लेते हैं। अब गोल ख़राब कैसे बनता है? गोल जो है वो ख़राब ऐसे बनता है कि हमने ये सोचा हुआ होता है कि हमने पूरा कुरान पाक एक महीने में ख़त्म करना है।
ठीक है, जिस पे बनता ये है कि एक दिन का एक सुपारा कम अज़ कम हम पढ़ें तो हम तीस दिन बाद अपने तीस पूरे कर सकते हैं। उसके साथ हमने अपना ऑफिस, कॉलेज जो भी काम है वो भी करना है, अपना रोज़ा जो है उसकी भी चीज़ें प्रिपेयर करनी है, खाना पीना भी है और उसको लेकर भी चलना है। तो मसला आता कहाँ पे है? मसला आता है टाइम मैनेजमेंट में। हम टाइम मैनेज करते ही नहीं है। टाइम मैनेज इस तरह से नहीं करते, जिस टाइम दिल किया उठ गए, जिस टाइम दिल किया सो गए, जिस टाइम दिल किया खा लिया। और मोस्टली लोगों के साथ जब मैं इंटरेक्ट करती हूँ तो मुझे पता ये चलता है कि उनकी जो स्लीप है, नींद है, वो मुश्किल से तीन से चार घंटे बन रही होती है। आप लोगों में से कौन ऐसा है जो सात से आठ घंटे रमज़ान में पूरे करता है नींद अपनी? वेरी गुड, ये मतलब मैनेज कर लेते हैं अपनी सात से आठ घंटे नींद, वरना वाकई ही सात से आठ घंटे नींद पूरी करना एक टास्क बन जाता है रमज़ान में, क्योंकि सुबह जल्दी उठना, रात को जल्दी सोना, तरावी पढ़ना और उन चीज़ों में हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर लेते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं खाने की कि सहरी में आपने खाना क्या है। हम बात इस लिहाज से करेंगे कि हम हेल्दी रह सकें, ना हम वज़न कम करने की बात कर रहे हैं ना वज़न बढ़ाने की। एक हेल्दी लाइफस्टाइल है, आप इसको ऑप्ट करेंगे तो बहुत सारे लोग जो हेल्दी ऑप्ट नहीं करते उनका वज़न कम भी होगा, जिनका बढ़ता नहीं है उनका बढ़ेगा भी। यानी ये all in one total diet plan हम लेके चल रहे होंगे इस चीज़ को। सबसे पहले तो ये कि सहरी में आप लोगों में से रोटी कौन-कौन खाता है, पराठा कौन खाता है? पराठे वाली तादाद मेरा ख्याल है रोटी से ज़्यादा बढ़ गई है कि पराठा जो है वो कदरन बेहतर समझा जाता है कि हम खाएंगे तो हमारी नींद पूरी होगी। अच्छा, मुझे ये बताएं, पराठे के साथ अंडा खाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, क्या उसका चलता है? अंडा इस्तेमाल करते हैं आप लोग?
करते हैं लेकिन पराठे के साथ।
पराठे के साथ नहीं, कभी कभार। जी,
मैं शहद करता हूँ।
शहद, शहद अंडे में डाल के अलग से?
नहीं पराठे पराठे के साथ शहद।
अच्छा, पराठे के साथ शहद इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल ठीक है। अब पराठे की जब हमने बात की है तो पराठा हेल्दी है या नहीं है, सवाल ये है, क्या पराठा हेल्दी है? अच्छा, आप सब नहीं में अ, सर हिला रहे हैं और पराठा खा भी रहे हैं, ये क्या बात हुई? ऐसे तो नहीं चलता। या तो पराठा हेल्दी है आप लोग कहें, इसलिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं,
कभी कभार पता होता है कि ये नुकसान वाली चीज़ है, लेकिन फिर भी वो मज़ा फिर भी मज़ा आ रहा होता है।
फिर भी खा रहे होते हैं। नहीं, लेकिन अगर पराठा आप लोगों को हेल्दी लग रहा है तो पराठे को इस्तेमाल फिर ना करें, अच्छा, पराठे को हम हेल्दी भी कह सकते हैं और अनहेल्दी भी कह सकते हैं, इसलिए क्योंकि पराठा हम किस तरह से बना रहे हैं वो उस पर डिपेंड करता है। अगर हमने पराठे को बहुत ज़्यादा घी में नुचड़ा हुआ बनाया है तो वो हेल्दी नहीं है, लेकिन अगर हमने पराठे को इस तरह से बनाया है कि पराठा बनाने के बाद हमने उसके अंदर ऐड कर दिया है देसी घी, बिल्कुल एक चम्मच ऊपर अप्लाई कर दिया है उतारने के बाद, तो वो हमारा पराठा हेल्दी है। हम ऑलिव ऑयल अप्लाई कर लेते हैं तो वो भी हेल्दी है। दूसरी गलत प्रैक्टिस जो हम करते हैं वो ये करते हैं कि हम सहरी में बहुत ज़्यादा नमक और मिर्चों का इस्तेमाल करते हैं। नमक मिर्चों का इस्तेमाल कैसे करते हैं? अगर हम फ्राई अंडा खा रहे हैं, अपना बॉयल्ड एग खा रहे हैं या कुछ भी ऐसा खा रहे हैं, उसके ऊपर हम नमक मिर्चें इतनी ज़्यादा डाल देते हैं कि उसके बाद वो हमें सारा दिन प्यास लगाते हैं। अच्छा, ये तो वो लोग हैं जो सहरी करते हैं। अब वो लोग भी हैं जो सहरी करते ही नहीं। सहरी कौन लोग नहीं करते? जो डिनर अपना बहुत ज़्यादा हैवी कर लेते हैं और उसके बाद सहरी करना उनको लगता है कि शायद हमारे लिए ज़रूरी नहीं है और हम सहरी को ना भी करें तो हमारा रोज़ा गुज़र जाएगा, लेकिन हमारा रोज़ा नहीं गुज़रता। सहरी जो है उसको अगर हम नहीं लेके चलते प्रॉपर तरीके से तो हमारा दिन का थ्री फोर्थ टाइम यानी आधा दिन से ज़्यादा टाइम जो है उसी पानी और उसी खाने पे हमने गुजारना है जो हमने उस टाइम पे खाया है। लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम सहरी ही मिस कर देते हैं। अब सहरी मिस करके आपने रात को तकरीबन दस, ग्यारह या बारह बजे भी अगर खाया था तो अगले दिन दस, ग्यारह या बारह बजे आपका पेट खाली हो चुका होगा। बाकी दिन आप कैसे गुजारेंगे? बाकी पूरा दिन हम फिर लड़कर, झगड़ कर या एक दूसरे को इरिटेट कर कर ही गुजारेंगे ऑफ कोर्स, क्योंकि अगर पेट में कुछ नहीं होगा तो हम लड़ेंगे, बाहर से तो हम खा नहीं सकेंगे। हम बच्चों में ये प्रैक्टिस अक्सर देखते हैं कि वो अगर उनको खाना ना मिले तो वो रोते हैं, लड़ते हैं, चिड़चिड़े होते हैं। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमारी आदत बदलती नहीं है, लेकिन हमें ये लगता है कि शायद ये सिर्फ बच्चों में चीज़ होती है। नहीं, ये चीज़ हर एज ग्रुप में, हर लेवल पे आपके साथ चल रही होती है, इसलिए वो आपको फील नहीं हो रही होती। लेकिन आपने क्या करना है, सबसे पहली चीज़ सहरी अपने वक्त पे करें, प्रॉपर करें। अब प्रॉपर सहरी क्या हो सकती है? प्रॉपर सहरी आपकी ये हो सकती है कि आप रोटी लें, रोटी के ऊपर देसी घी या ऑलिव ऑयल का एक चम्मच का इस्तेमाल कर लें, उसके साथ अंडा जिसमें बहुत सारी vegetables आप डाल के इस्तेमाल करें वो आप डाल सकते हैं। ये आपका एक समझ लें आधा सहरी का काम हो गया है। अब बाकी आधा पार्ट जो है वो आपका दही, लस्सी या पानी हो सकता है। अब दही और लस्सी में चीनी और नमक का इस्तेमाल हमने नहीं करना, क्योंकि अगर फिर हम दही में चम-, चीनी या नमक डालेंगे तो वो क्या करेगा, हमारी बॉडी में जाके हमारी बॉडी से जितना पानी होगा उसको एब्जॉर्ब करेगा और बॉडी से बाहर निकाल देगा। अब एक और चीज़ यहाँ पे आती है, मैंने जो मिस की है सहरी में, जो बहुत सारे लोगों के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, वो आप लोग वो में से कोई बता सकता है कि क्या है?
चाय।
बिल्कुल बिल्कुल, चाय और कॉफ़ी मैंने जो है वो मिस की थी इसीलिए कि देखने के लिए कि आप लोगों में से कितने लोग हैं जो एक्टिवली या रिलीजियसली चाय का या कॉफ़ी का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। चाय और कॉफ़ी जो है वो डायूरेटिक होती हैं, हमारे जिस्म का जितना पानी होता है उसको एब्जॉर्ब करके बॉडी से बाहर निकालती है। आम रूटीन में जब हम पीते हैं तो हम साथ पानी का इस्तेमाल करते रहते हैं, लेकिन रमज़ान में ऑफ कोर्स हमने उसके बाद अपना रोज़ा बंद करना होता है, तो हम अगर सहरी करने के बाद भी अपनी ड्रिंक्स जो है उसको मतलब चाय कॉफ़ी अपनी लेने के बाद पानी नहीं पीते तो पूरा दिन हमें बहुत ज़्यादा प्यास जो है वो लगती है। इसलिए अगर तो आपको ऐसा मसला नहीं है कि आपको सर दर्द होगा या आपकी बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा ड्रेन्ड और डिहाइड्रेटेड होती नहीं है तो आप चाय का इस्तेमाल छोड़ भी सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं मेरा चाय के बगैर गुजारा होता ही नहीं है तो आप फिर आधा कप पी लें। I think आपका भी नहीं होता, जिस तरह आप उसमें प्यार से मुस्कुरा रही हैं, चाय पे नहीं गुजारा होता, बिल्कुल सही है। <laughs> चले चाय का इस्तेमाल हम आपके कहने पे लिवरेज दे देते हैं। जी जी।
अच्छा मैडम, चाय के बनिस्बत कॉफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक नहीं है?
अच्छा, कॉफ़ी की अगर हम बात करें तो कॉफ़ी के अपने बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो चाय के नहीं हैं। चाय की पत्ती के आपने कभी सुना होगा कि बेनिफिट्स किसी ने एक्सप्लेन किए हो? कॉफ़ी के यहाँ खड़े खड़े मैं सौ बेनिफिट बता सकती हूँ, लेकिन कॉफ़ी आप किस तरह से बना रहे हो उस पर डिपेंड करता है। हमारे बनाने पकाने और खाने के जो तरीके हैं वो मुख्तलिफ हैं बाकी लोगों से। जैसे कॉफ़ी अगर आप पानी में खाली में डाल के पी रहे हो, उसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लेते हैं तो वो कॉफ़ी आपके लिए नुकसानदेह नहीं है। लेकिन अगर आप कॉफ़ी ले रहे हो उसको बहुत ज़्यादा ब्लेंड करके या उसको बहुत ज़्यादा आपने आइस और उस चीज़ में इतना उसको कह लें कि कैरामलाइज कर दिया है, चीनी बहुत ज़्यादा डाल दी है, तो वो ऑफकोर्स नुकसानदेह होगी आपके लिए। इसलिए अगर आप चाय कॉफ़ी ले रहे हैं तो उसको पहली बात, अगर आप एक कप पीते हैं आम रूटीन में तो आधा कप का इस्तेमाल करें, और अगर आधे कप का इस्तेमाल आप कर रहे हैं तो साथ पानी भी पी लें, आपने पानी ज़रूर पीना है। <laughs> अच्छा, इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारे रोज़े में और जिसके लिए आप, मैं, हम सब एक्साइटेड होते हैं, वो होती है हमारी इफ्तारी। और इफ्तारी का अहतमाम हम लोग दूसरों के लिए भी करते हैं, हम सहरी पे किसी को भी इनवाइट नहीं करते, हम इफ्तार पे इनवाइट कर रहे होते हैं और इफ्तार पार्टीज़ और ये चीज़ें बड़ी चल रही होती हैं। तो उसमें क्या होना चाहिए? अच्छा आप लोग बताएं, आप सब लोग क्या इफ्तारी में प्रेफर करते हैं खाना, या क्या होता है जो आप लोग लेना चाहते हैं? एक एक करके अगर आप लोग मुझे बता दें तो आपको क्या पसंद है इफ्तार में?
खजूर,
खजूर। बस खजूर से आपका गुजारा हो जाता है?
मीठा पानी वगैरह।
पानी और खजूर के साथ आपकी इफ्तारी हो जाती है। आप तो बड़े अच्छे हैं भाई। आप बताइएगा आप क्या लेते हैं?
मैं फ्रूट चाट दही बल्ले तो खाना उसी टाइम खा लेता हूँ, उसके बाद फिर नहीं खाता।
अच्छा,
फिर सहरी के टाइम
बिल्कुल ठीक है। आप बताएंगी मिस?
फ्रूट चाट, चना चाट और हाँ बस खाना थोड़ा सा कभी कभी।
फ्रूट चाट, चना चाट, और उसके बाद खाना थोड़ा सा और कभी कभी, और उसके बाद आप अपनी सहरी करती हैं।
हाँ जी सर।
अच्छा, आप बताएंगे प्लीज़ आपकी क्या रूटीन है?
खाना और खजूर, कभी कभी चाय।
कभी कभी चाय, खाना और खजूर। अच्छा, हमने जो वैरायटी देखी है, जो लोग यहाँ बैठे हैं, उसमें एक तो ये है कि खजूर और पानी, उसके बाद खाना, दूसरा फ्रूट चाट, दही बड़े और खाना, तीसरी हमने जो वैरायटी देखी है वो ये है कि सिर्फ कभी कभी खाना हम ले रहे हैं, लेकिन कभी कभी खाने के मुराद ये होगी कि हमने अपना इफ्तार या तो इतना हैवी कर लिया है कि अब हमें खाने की ज़रूरत नहीं है, या आपने मिस शरबत बहुत ज़्यादा पी लिए होंगे कि मीठे में फिर उसके बाद ज़रूरत ही नहीं रही होगी। अच्छा, नहीं लेती। चलिए, शरबत की अगर हम बात करते हैं तो शरबत से ही शुरू कर लेते हैं। शरबत इतने मीठे होते हैं कि वो आपके जिस्म में जाके जितनी आपके बॉडी में पानी होता है वो उसको भी एब्जॉर्ब कर लेते हैं। अब हो क्या रहा है, आपने क्या किया, आपने रोज़ा खोलते ही शरबत पीने शुरू कर दिए जो कि ठंडे भी थे और मीठे भी थे। अब मीठे और ठंडे शरबत जो है जब आप पीते हैं, पहली बात आपकी बॉडी का टेम्परेचर बहुत गर्म हुआ हुआ होता है। जैसे एकदम से आप ठंडा शरबत अंदर डालते हैं तो बॉडी के जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो ऑन हो जाता है और पूरी बॉडी आपको बचाने में चल पड़ती है। शायद आपकी बॉडी पे किसी ने अटैक कर दिया, वो अटैक हमने खुद ही अपने ऊपर किया वो होता है ठंडे जूस की फॉर्म में। अब अगर आप जूस नहीं पी रहे तो क्या पी सकते हैं, क्या ऑप्शन हो सकता है, इफ्तारी कैसे करनी चाहिए? नंबर वन, इफ्तारी खजूर, पानी या नमक, जो कि हदीस भी है, उससे करनी चाहिए। पानी नॉर्मल रूम टेम्परेचर का हो तो उससे बेहतरीन चीज़ कोई नहीं हो सकती। और अगर आपने खजूर खा ली है, पानी पी लिया है, तो उसके बाद जैसे ये भाई प्रैक्टिस कर रहे हैं, बड़ी अच्छी चीज़ है कि उसके बाद आप अपनी जो मगरिब की नमाज़ है वो अदा करें और उसके बाद आप खाना खा लें। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, फ्रूट चाट, दही बड़े, ये चीज़ें या चना चाट बड़ी मेरे लिए अच्छी है और मुझे खानी है, तो उसकी क्वांटिटी पे फिर हमें बात करनी पड़ेगी कि वो क्या हो सकती है। पानी और खजूर से आपने रोज़ा इफ्तार किया, उसके बाद कोई सा एक फ्रूट जो है आप उसको डायरेक्टली कंज्यूम कर लें। और अगर हम फ्रूट चाट की तरफ जा रहे हैं तो फ्रूट चाट जो है उसका एक बाउल छोटा अपने लिए रख लें और उसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा सिरप यानी जूस हम नहीं डालेंगे, कोई चीनी नहीं डालेंगे, कुछ भी नहीं डालेंगे। नमक, चाट मसाले, बहुत सारी जो हमने जो है ना लवाजमात अपने fruits के लिए भी बना ली हैं, उसके बगैर हम अपना फ्रूट भी नहीं कंज्यूम करते, तो वो चीज़ हम नहीं डालेंगे। फ्रूट को डायरेक्टली कोशिश करें रो रॉ फॉर्म में ही उसको कंज्यूम कर लें।
उसके बाद आपका जो खाना है वो खाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपके जिस्म को तीन टाइम खाना खाने की आदत पड़ी हुई होती है। अगर आप उस खाने को तीन टाइम से छोड़ के सिर्फ एक टाइम सहरी पे उसको कर देंगे कि जी ये फिक्स्ड है, मैंने सिर्फ सहरी में ही खाना है, तो आपकी बॉडी जो है वो वीकनेस का शिकार होना शुरू हो जाएगी और आप मैक्सिमम चौदह या पंद्रह रोज़ों के बाद जो है वो बिल्कुल निढाल हो जाएंगे और आप रोज़ा नहीं रख पाएंगे। और बहुत सारे लोगों में ये भी देखा जाता है कि वो चौदह या पंद्रह रोज़ों के बाद या तो उनको डायरिया हो रहा होता है या उनको कॉन्स्टिपेशन हो रही होती है, या मोस्टली जिन लोगों का मेटाबॉलिज्म जो है वीक होता है वो चार पाँच रोज़ों के बाद ही इस प्रॉब्लम का शिकार हो चुके होते हैं। अब डायरिया, कॉन्स्टिपेशन ये चीज़ें क्यों होती हैं? इसलिए होती हैं क्योंकि हमने कोई भी fruits, vegetables जो हैं एज सच अपनी बॉडी में ऐड नहीं किए होते, अपना फाइबर जो है वो हम बिल्कुल बॉडी से निकाल चुके होते हैं, जिसकी वजह से हमें कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। और डायरिया होने के चांसेस इसलिए ज़्यादा होते हैं क्योंकि हम सिर्फ पानी पे रिलाई कर रहे होते हैं। जब आप खाना नहीं खाएंगे तो आप सिर्फ पानी पियेंगे और पानी आप बहुत ज़्यादा पी लेंगे। जब आप बहुत ज़्यादा पानी पियेंगे तो सुबह से भी कुछ नहीं खाया हुआ था, आगे भी पानी ही पी रहे थे, तो वो डायरिया होने के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आपने अपनी रोटी इस्तेमाल की, उसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैंने एक प्रैक्टिस पहले भी डिस्कस कर दी थी वो ये है, नींद अपनी जो है उसको पूरा करें। कम अज़ कम पाँच से छः घंटे तो कम अज़ कम दें, ज़्यादा से ज़्यादा सात से आठ घंटे अगर आप दे सकें तो इससे अच्छी बात कोई हो नहीं सकती। और इसके अलावा ये तो वो चीज़ हो गई जो हमने खाने की बात की कि आपने खाना क्या है। उसके अलावा जो चीज़ सबसे ज़्यादा काउंट होती है वो प्रैक्टिस ये होती है कि आपने उस खाने में खाया क्या क्या है। अगर आपको मैंने कहा आप रात का खाना खा लें तो आप सब लोग रात के खाने में हो सकता है कह दें कि मैं बर्गर, शवारमा या पिज़्ज़ा खा लूँगा, तो वो खाना मेरी मुराद नहीं है। मेरी मुराद खाने से ये है कि आप एक ऐसा हेल्दी खाना खाएं जिसमें रोटी हो, यानी कि कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हो, प्रोटीन का एक पोर्शन हो यानी दाल या बोटी कोई हो, उसके साथ वेजिटेबल का पोर्शन हो। अगर तो पकी हुई सब्ज़ी है तो वेल एंड गुड, नहीं तो कच्ची सब्ज़ी का इस्तेमाल बिल्कुल किया जा सकता है, वो आपके लिए हेल्दी है और आपको कॉन्स्टिपेशन का शिकार नहीं होने देगी। दूसरा, जो लोग यहाँ पर शिकार होते हैं बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन का और वो पानी का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा नहीं कर पाते, वो क्या करें, वो चिया सीड्स या तुख्म मलंगे को पानी में या दूध में डाल के लाजमी तौर पे इस्तेमाल करें। उससे ये होगा कि बॉडी में जितनी डिहाइड्रेशन हुई हुई होगी वो सारी उससे कवर अप हो जाएगी और आप बहुत ईजीली उसको कोप अप कर सकेंगे अपनी डाइट के साथ। इसके अलावा आपने नींद अपनी पूरी करनी है, चाय को कोशिश करना है कि कम से कम लें। अगर आप लेते हैं तो मैक्सिमम दिन में एक कप या डेढ़ कप तक आप चले जाएं, इससे ज़्यादा इस्तेमाल ना किया जाए। आप लोगों का कोई सवाल है इससे रिलेटेड?
रमज़ान में जो दूध है आमतौर पर वो असर के बाद मतलब ना रमज़ान के अलावा इस्तेमाल किया जाता है।
जी।
रमज़ान में किस टाइम इस्तेमाल करें दूध?
तो भाई आप असर के बाद इस्तेमाल करेंगे <laughs> तो रोज़ा ही टूट जाएगा आपका।
नहीं मतलब रमज़ान
रमज़ान में इस्तेमाल करने का बेहतरीन तरीका है कि आप इफ्तार में इस्तेमाल कर लो। और जिन लोगों को होता है कि हमने अपना वज़न बढ़ाना है, वो उसी खजूर को जो वो खा रहे हैं, खजूर को दूध के अंदर डाल लें। अगर ड्राई फ्रूट अवेलेबल हो तो दो से तीन बादाम, दो तीन अखरोट डाल के उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। वो एक तो आपके वज़न को बढ़ाने में मदद करेगा, दूसरा आपको जो सारा दिन बॉडी जो है डिहाइड्रेट हुई भी होती है वो उसको फिलफिल करने में हेल्प आउट करेगा।
और।
जी।
मैम, आप डिहाइड्रेशन के हवाले से बात कर रही हैं, पानी से डिहाइड्रेशन ठीक होती है और मैंने सुना है जो कार्बोहाइड्रेट है वो भी एज अ वाटर स्टोर होता है, तो क्या ये दोनों अपनी रिप्लेसमेंट कर सकते हैं कि नहीं?
जी। जी।
वो जो कार्बोहाइड्रेट है उसका वाटर स्टोरेज किसी हमारे मतलब डिहाइड्रेशन में किसी काम नहीं आता।
हम्म। देखिए, कार्बोहाइड्रेट्स अगर हम बात कर रहे हैं रमज़ान में तो हम एज सच कार्ब लेते नहीं हैं। हमारा मैक्सिमम कार्ब क्या होता है? पकौड़े, समोसे, उसमें हम जो ऑयल में तली हुई चीज़ें होती हैं, आपने देखा होगा कि मैंने अपनी पूरी डिस्कशन में तली हुई चीज़ों की बात नहीं की। इसलिए नहीं की क्योंकि मैं अगर बात करूँगी तो हो सकता है आप लोगों में से कोई भूला हुआ हो कि हमने वो चीज़ नहीं खानी और मेरी बात करने से वो याद आ जाए कि जी पकौड़े समोसे हाँ आज तो हम ज़रूर जाते ही खाएंगे। नहीं, प्लीज़ ना खाएं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जिन लोगों में तेज़ाबियत होती है, बहुत ज़्यादा जिनको दिल की जलन और मतली का मसला रहता है, उनमें ये पकौड़ों समोसों से आनी शुरू हो जाती है। और जहाँ तक बात हम करते हैं डिहाइड्रेशन की, तो डिहाइड्रेशन जो कार्ब से हम कवर करते हैं वो बड़ी कम परसेंटेज जो है वो बॉडी हमारी कवर करती है, क्योंकि रमज़ान में हमारी बॉडी वीकनेस की तरफ ज़्यादा जा रही होती है। तो इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि पानी हम ज़्यादा पिएं, लेकिन पानी ज़्यादा भी हम कितना पीते हैं, मेरे जितने पेशेंट्स आते हैं उनसे बात की जाती है तो पता चलता है जी मैक्सिमम एक ग्लास इफ्तारी में पिया था, दो सहरी में पी लिए थे, मैम काफ़ी है, हमारा दिन गुजर जाता है। नहीं गुजरता, फिर पूरा दिन जो है वो सर दर्द, डिहाइड्रेशन। और अच्छा, डिहाइड्रेशन की सिम्टम्स अगर मैं आपको बताऊं तो आप बड़े हैरान होंगे कि ये डिहाइड्रेशन की ही सिम्टम्स है। डिहाइड्रेशन की सिम्टम है सर में दर्द होना, हाथों का ड्राई होना, जिल्द का जो है वो अकड़ जाना, ड्राई होना, उसके अलावा आपके पाँव का सूज जाना, जिस्म का बहुत ज़्यादा फूलना, ये सब जो है डिहाइड्रेशन के ही हमारे सिम्टम्स आते हैं बॉडी में। हमें डिहाइड्रेशन का एक ही सिम्टम लगता है, ज़ुबान का सूखना, और अपनी बॉडी को ये पता चलाना कि मैंने इतने घंटों से पानी नहीं पिया तो अब मुझे पी लेना चाहिए। वैसे तो मुझे लगता है कि ये रमज़ान में उन लोगों का काफ़ी अच्छा इलाज हो जाता है जिनको हम पूरा साल कहते रहते हैं पानी पियो पानी पियो, और वो पानी नहीं पीते, और अब आकर उन्हें पानी की इंपॉर्टेंस का जब पता चलता है तो फिर वो पानी को इंतज़ार कर रहे होते हैं कि इफ्तार हो और हम पानी पिएं।
मैम मैक्सिमम कितना पानी पीना चाहिए एक दिन में? कितने ग्लास पीने चाहिए?
हर बॉडी पे टोटल डिपेंड करता है कि हमें कितना पानी पीना चाहिए, लेकिन अगर एक अंदाज़ा मैं दूं कि कितना पानी, तो कम अज़ कम सात से लेके बारह ग्लास के दरमियान आपको पानी एक दिन में ज़रूर पी लेना चाहिए।
Ma'am, is it okay to use Simple carb instead of complex carb.
हाँ, ये सबसे अच्छा क्वेश्चन आपने किया है कि सिंपल कार्ब्स अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो वो ब्रेक डाउन बॉडी में बहुत जल्दी हो जाते हैं और बॉडी से मतलब हमारा पेट उतनी ज़्यादा देर के लिए भरा हुआ नहीं रहता, जबकि कॉम्प्लेक्स कार्ब्स जो हैं वो हमारी बॉडी में ज़्यादा देर रहते हैं, बरकरार रहते हैं और हमें बहुत जल्दी भूख नहीं लगने देते। अब कॉम्प्लेक्स कार्ब्स क्या हैं और सिंपल कार्ब्स क्या हैं? कॉम्प्लेक्स कार्ब्स जो हैं वो हमारे रोटी, चावल, जैसे हम बात करते हैं ओट्स, जौ, जई, ये सारी चीज़ें हमारी कॉम्प्लेक्स कार्ब्स में आती हैं। जबकि हम बात करते हैं सिंपल कार्ब्स की तो वो हमारा मैदा, वाइट फ्लोर जिसको हम बाज़ार से ख़रीदते हैं, वाइट आटा, सफ़ेद आटा जिसको कहते हैं, ये चीज़ें हमारी उसमें आती हैं। और अगर हम रिफाइंड कार्ब्स या जो सिंपल कार्ब्स हैं वो यूज़ करते हैं तो हम बहुत देर तक बॉडी को फुलफिल नहीं रख पाते। और कोई सवाल है किसी का?
अक्सर छोटे बच्चे यानी कि चीनी का ज़्यादा यूज़ करते हैं, उसके बाद उनकी पिंडलियाँ होती है, इधर पेन होती है, यानी कि वो रोते हैं मम्मा पेन हो रही है, पेन हो रही है, ये क्या
वो इसीलिए होती है क्योंकि जो Sugar होती है वो बॉडी में हमारे पानी को स्टोर करना शुरू कर देती है और जब किडनी से एक्सेस हो जाता है पानी तो वो फिर टांगों में और पाँव की तरफ जाता है, जिसकी एक कॉमन डिजीज़ एडिमा भी हम कहते हैं, वो आ रही होती है। उसमें यही होता है कि आपके पाँव की तरफ पानी का रुझान ज़्यादा होता है और वो स्वेल हो जाते हैं और सूजे हुए रहते हैं। अच्छा, अगर जब हमने पकौड़ों समोसों की बात कर ही ली है तो फिर उसमें जो है वो एक चीज़ ये भी मैं आपको बता दूं कि बहुत हम लोग पूरा सीज़न पकौड़े और समोसे कितनी बार इस्तेमाल करते हैं? आप लोगों में से कौन है जो डेली बेसिस पे पकौड़े और समोसे इस्तेमाल करता हो पूरा साल?
टाइम।
हाँ, नहीं, इफ्तार की हम बाद में बात करते हैं। अच्छा, हफ्ते में एक बार, महीने में एक बार, महीने में एक बार के हमारे पास कुछ आए हैं, छः महीने में एक बार। अब अब ये देखें कि हमारे पास जो रेट आया है वो कितना कम है महीना, छः महीने में। और रमज़ान जैसे ही आता है ना, हम रमज़ान में इंतज़ार ही ये कर रहे होते हैं कि इफ्तारी में पकौड़े, समोसे, तली हुई चीज़ें जो हैं वो हमने बहुत ज़्यादा खानी है। अब हमारे जिस्म को आदत नहीं होती, जो कि एक हेल्दी पर्सन है, मैं उसकी बात कर रही हूँ, अभी बीमार इंसान की मैं बात नहीं कर रही। हेल्दी पर्सन जब डेली बेसिस पे खाना शुरू करता है, बॉडी को आदत नहीं है, वो क्या करता है, डिफरेंट डिजीज़ेस जो हैं वो बनाना शुरू कर देता है, क्योंकि हम लोग पकौड़ों समोसों को ना तो बेक करते हैं ना एयर फ्राई करते हैं। जब मैं अपने पेशेंट्स को ये बात रिकमेंड करती हूँ तो वो आगे से कहते हैं कि मैम उसका तो मज़ा ही नहीं आता। आप लोगों में से किसी ने ट्राई किए एयर फ्रायर में या बेक पकौड़े? अच्छा <laughs> आंसर जो है वो हंड्रेड परसेंट नो है कि हम लोग पकौड़ों की फॉर्म को मतलब गुस्ताखी कर ही नहीं सकते पकौड़े की उसमें जो है कि हम उसको चाहते हैं कि वो फ्राइड और डीप फ्राइड ही हमारे पास अवेलेबल हो। तो ठीक है, डीप फ्राइड पकौड़े जो हैं जब हम वो खाते हैं तो हमारी जो दिल के अमराज हैं वो ज़्यादा होने लग जाते हैं। इसलिए क्योंकि ऑयल जो है वो हम इतना ज़्यादा कंज्यूम करते हैं और उसके साथ जैसे मैंने ठंडे जूसेस और सॉफ्ट ड्रिंक्स की बात की है, हम वो भी खाते हैं। इसके अलावा जो लोग हैं, जैसे आम रूटीन में हम बात करें तो उनतीस या तीस रोज़ों में से कम अज़ कम दस से बारह रोज़े जो हैं वो बाहर इफ्तार करते हैं ऑन एवरेज। बाकी बहुत सारे लोग सारे के सारे भी बाहर इफ्तार करते हैं, लेकिन ऑन एवरेज दस से बारह जो है वो बाहर वो इफ्तार कर रहे होते हैं। तो अब दस से बारह जब हम इफ्तार बाहर करते हैं तो बाहर क्या वो फ्रूट चाट मिलती है जिसका पहले मैंने जिक्र किया कि उसके ऊपर ना जूस होगा, ना चीनी होगी, ना चाट मसाला होगा, कुछ नहीं होगा। दही बड़ों की अगर हम बात करें तो उसकी फुल्कियाँ इतने डीप फ्राइड ऑयल में बनती हैं और अगर हम उसको पानी में सोक करते हैं तो आपने देखा होगा कि वो पानी को ही अपने अंदर ले लेती हैं, जज्ब कर लेती हैं और उसके बाद दही को भी अपने अंदर एब्जॉर्ब करती हैं। तो जो वही फुल्कियाँ जब हमारे जिस्म में जाएंगी तो हमने बॉडी में पानी उतना डाला नहीं होगा जितना वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेंगी। नंबर थ्री, हमारे पास वहाँ पे फ्राइड आइटम्स जैसे कि मैंने पकौड़े, समोसे या चिकन स्ट्रिप्स जो हैं वो फ्राइड मोस्टली या टेंडर पॉप्स, ये चीज़ें अवेलेबल होती हैं। तो एक तो वो फ्राइड होती हैं, दूसरा अगर हम उसमें चिकन का या प्रोटीन का पोर्शन ले भी रहे होते हैं तो वो इतना मिनिमल होता है कि उसका हमें कोई बेनिफिट होता ही नहीं है। उसके बाद जब हम खाना या इफ्तार बूफेज़ की तरफ जाते हैं तो बूफेज़ में हमें मीठा भी खाने को मिल रहा होता है, वहाँ पे खाना भी मिल रहा होता है, तो हम फिर देखे सोचे समझे बगैर बस खाने लग जाते हैं और खाते चले जाते हैं। और उसके बाद हमारे पास फिर सहरी में वक्त नहीं बचता या हमारा दिल ही नहीं कर रहा होता कि हम कुछ खाएं या कुछ कंज्यूम करें अपनी बॉडी में, तो हम अपना अगले पूरे दिन का जो रोज़ा है उसको भी ख़राब कर लेते हैं। अब सहरी में बहुत सारे लोग ये चीज़ सोचते हैं कि हम लोग पानी का जो इस्तेमाल है वो कम अज़ कम पाँच से छः ग्लास तो कर लें ताकि हमारी बॉडी में पानी की कमी ना हो। जब हम पाँच से छः ग्लास पानी कंज्यूम करते हैं, अच्छा आपको क्या लगता है जो सहरी में हम पानी कंज्यूम करते हैं वो हमारा कितनी देर तक बॉडी में रहता होगा? इफ्तार तक वो पानी रह जाता है हमारे साथ?
तकरीबन चार घंटे रहते हैं तकरीबन।
दो से तीन घंटे।
चार घंटे रहते हैं। लेकिन मुझे तो लगता है भाई हम उसके बाद वॉशरूम जा जा के खुद ही उसको जो है वो बॉडी से एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। मैक्सिमम एब्जॉर्प्शन जो पानी हम ज़्यादा पीते हैं, पाँच से छः ग्लास पीते हैं, वो एक से डेढ़ घंटा बॉडी में रहता है, उसके बाद वो निकल जाता है। लेकिन पाँच से छः ग्लास सहरी में पीने की बजाय अगर हम दो से तीन ग्लास पीते हैं तो उसकी सस्टेनेबिलिटी बॉडी में एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होती है, क्योंकि हमें एक्सेस में कोई चीज़ मिल रही हो। अगर फॉर एग्जांपल मैं कोई भी चीज़ कहूँ कि एक्सेस में मैं बहुत ज़्यादा इस पे लिखने लग जाऊँ, वाइट बोर्ड वाइट बोर्ड पे चीज़ें लिखने लग जाऊँ और साथ साथ मैं इरेज भी करती जाऊँ, तो आपका क्या एक्शन होगा? मैम एक मिनट, रुक जाएं, इतनी जल्दी स्पीड में ना चलें, आराम आराम से चलें। यही हमारी बॉडी का एक्शन होता है। जब हम बहुत ज़्यादा पानी डालते हैं तो वो बॉडी से सिंपल न्यूट्रिएंट्स और चीज़ें एब्जॉर्ब करने की बजाय बॉडी से डायरेक्टली पानी को ही निकालती जाती है। कुछ भी एब्जॉर्ब नहीं होता, सिर्फ हमें तसल्ली होती है कि हमने पानी पिया है, दैट्स इट, और कोई इसका बेनिफिट नहीं होता। और कोई सवाल है आप लोगों का?
आम रूटीन में तो हम मतलब आठ या बारह गिलास पूरे कर लेते हैं, तो रमज़ान में हम किस तरह मतलब वो सस्टेन करें इसे?
जी, रमज़ान में आठ से बारह ग्लास रिकमेंड मैं इसीलिए नहीं करती क्योंकि वो पूरे हो भी नहीं पाते। मैंने इसीलिए पहले कहा कि आप चिया सीड्स या तुख्म मलंगे का जो है वो इस्तेमाल करें ताकि वो आपकी बॉडी की हाइड्रेशन को फुलफ़िल करने में हेल्प आउट कर सके। उसके साथ पानी की जगह जूसेस को रिप्लेस ना करें इफ्तार में, क्योंकि जब आप जूस पी लेते हो तो उसके बाद पानी की जगह आपकी बॉडी में बिल्कुल नहीं रहती और आप उसको पीते भी नहीं हैं। तो उसकी बजाय आप दूध का इस्तेमाल कर लें। दूध सादा भी इस्तेमाल किया जा सकता है, मिल्क शेक्स और उन चीज़ों से अवॉइड किया जाए क्योंकि बॉडी जो है वो इतना लाइट हुई हुई होती है कि हम एक तो उसमें ठंडी और फ्राइड चीज़ें डाल रहे होते हैं, दूसरा अगर हम उसमें मिल्क शेक जैसी हैवी चीज़ें डालने लग जाएंगे चीनी से भरपूर, तो वो हमारी बॉडी से वैसे ही जितने भी nutrients होंगे उनको एक्सक्रीट आउट करा देगी।
कुछ लोग तो कोक भी पीते हैं अफ्तारी में, वो नहीं खाली पेट।
जितनी भी नीली काली हरी बोतलें जूसेस हैं उनका इस्तेमाल जो है वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर एक ग्लास की हम बात करें तो नॉर्मल जो काली बोतल का है उसके अंदर नौ से दस ग्लास चम्मच चीनी होती है, सॉरी। और अगर हम डाइट की बात करें, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे ये कहते हैं कि मैं तो डाइट इस्तेमाल करता हूँ, डाइट में छः चम्मच चीनी होती है, जबकि अगर हम बात करें तो एक नॉर्मल औरत ने डेली बेसिस पे पूरे दिन में चीनी जो लेनी है वो उसने लेनी है तकरीबन पाँच से छः चम्मच, और एक मर्द ने जो कंज्यूम करनी है वो तकरीबन उसने लेनी है सात से आठ चम्मच। तो आपने अगर अपनी पूरे दिन की Sugar इस एक काली बोतल के ग्लास से पूरी कर ली है तो बाकी पूरा दिन क्या भूखा रहने वाले हैं? बाकी पूरा दिन क्या आपने कुछ नहीं खाना? चीनी तो आपकी रोटी में भी है, आपके fruits में भी है। बहुत सारे लोग मुझे ये सवाल करते हैं कि रमज़ान में अगर हमने मीठा ही नहीं खाया तो हमारी बॉडी की तो Sugar लेवल्स ही लो हो जाएंगे। Sugar लेवल नहीं लो होंगे। अगर आप रोटी रिलीजियसली दो टाइम खा लेते हो, सहर और रात में डिनर में, तो नहीं होगी। इसके अलावा एक चीज़ मैंने मिस की है अभी तक, और I was expecting कि आप लोगों में से कोई उस बंदे उस चीज़ को पूछेगा कि आपने उस चीज़ के बारे में जिक्र नहीं किया। कोई बता सकता है कि क्या वो चीज़ है?
वॉक।
बिल्कुल, मैंने फ़िज़िकल एक्टिविटी की कोई बात नहीं की और आप लोगों में से भी किसी ने ये नहीं कहा कि मैम मैं करना चाहता हूँ या इनकॉर्पोरेट करते हैं या उस चीज़ को। वॉक या एक्सरसाइज करने का बेहतरीन टाइम रमज़ान में क्या हो सकता है? अगर तो आप वज़न कम करना चाहते हैं तो असर और मगरिब के दरमियान जो आपकी वॉक है वो बड़ी ज़रूरी है, और आप उसको अगर परफॉर्म कर लेते हो तो बहुत हेल्दी जो है आप अपना वज़न कम कर सकते हैं।
नंबर टू, जो लोग असर से मगरिब के दरमियान नहीं कर सकते वो तकरीबन आठ से दस बजे के दरमियान अपना खाना खा लें और तकरीबन ग्यारह से साढ़े ग्यारह के दरमियान अपनी वॉक जो है उसको ज़रूर करें। और जो लोग वज़न बढ़ाना चाहते हैं वो खाना खाने के फ़ौरन बाद अपनी वॉक करेंगे तो उनका वेट बढ़ना शुरू हो जाएगा। आपने देखा होगा अक्सर हमारे घरों में प्रैक्टिस ये होती है, मैंने खाना बहुत ज़्यादा खा लिया है, मेरा तो वज़न आजकल बहुत बढ़ रहा है, खाना खाते ही हम वॉक करने लग जाते हैं। जैसे ही हम खाना खाते ही वॉक करते हैं हम अपना वज़न कम करने की बजाय वज़न बढ़ा रहे होते हैं। क्यों? कोई बता सकता है आप लोगों में से?
बॉडी उसको सेंस नहीं कर पाती खाने को।
एक तो बॉडी खाने को सेंस नहीं कर पाती, जो दूसरा जो हमारी बॉडी में फैट जाता है वो इतना ओपन होता है कि जैसे ही हम वॉक करते हैं तो हमारे जितने भी बॉडी के पार्टिकल्स होते हैं वो उसको एब्जॉर्ब करने लग जाते हैं, तो हम उसको डी शेप्ड अपनी बॉडी में अटैच कर लेते हैं, क्योंकि हम कोई भी प्रॉपर उसकी एक्सरसाइज नहीं कर रहे कि अच्छा जी हमने आर्म पे स्टोर करना है, हमने अपने बाइसेप पे करना है, हमने अपनी जो है वो लेग्स पे करना है, पेट पे करना है, किसी भी चीज़ का हम उसको सिग्नल नहीं दे रहे। हम सिंपल उसको कह रहे हैं हरी में हम हैं, जस्ट एब्जॉर्ब इट, इसको एब्जॉर्ब कर लो। तो जैसे ही वो एब्जॉर्ब करेगा तो आप मोटे होंगे बजाय पतले होने के। ये कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो काफ़ी गलत चलते हैं हमारे इन्वायरमेंट में, हमारी सोसाइटी में। उन चीज़ों को हमें कोप अप करना चाहिए और सीखना चाहिए और बाकी लोगों से भी इस चीज़ को शेयर करना चाहिए कि क्या प्रैक्टिसेस हमारी होनी चाहिए, किस तरह से हम बॉडी को लेके चलें और क्या जो है एक्शंस ऐसे परफॉर्म करें जिससे हम हेल्दी लाइफ गुजार सकें। अगर हम बात करें हमारे पेरेंट्स में तो, या ग्रैंड पेरेंट्स अगर किसी के घर में हैं तो वो हमसे ज़्यादा एक्टिव हैं, वो हमसे ज़्यादा अच्छा खाना खा लेते हैं अभी भी, वो हमसे ज़्यादा अच्छा रोज़ा अगर वो नहीं भी रख पाते क्योंकि due to their medical conditions, तो वो हमसे ज़्यादा फिर भी पूरा दिन सस्टेन कर सकते हैं भूख या प्यास को। हम लोग नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते?
प्रैक्टिस है।
डाइट नहीं हेल्दी।
एग्जैक्टली हमारी और उनकी डाइट में, हमारी और उनकी फिज़िकल एक्टिविटी में, हमारे और उनके लाइफस्टाइल में ज़मीन आसमान का डिफरेंस है। अगर हम देखें उनकी लाइफ क्या थी जो कि सराउंड कर रही होती थी सिर्फ देसी चीज़ों के, ऑर्गेनिक चीज़ों के, और उसके अलावा सारा दिन चलना फिरना, वॉक, एक्सरसाइज उनकी खुद ही हो जाती थी। सबसे बड़ी एक्सरसाइज उनकी ये थी जो वो सुबह उठते ही दूध में मदानी डाल लेती थी, पूरी बॉडी उसी से ही वर्कआउट कर लेती थी। दूसरा बेस्ट वर्कआउट था आटा गूंद लेना। हमारे घरों में कितने ही लोग हैं या कितनी ही औरतें हैं जो अब खुद आटा गूंदती हैं। हम आटा गूंदने वाली मशीन ला के घर में रख लेते हैं, आटा डालो, पानी डालो, आटा गूंद के बाहर आ जाता है। और हम बड़े खुश होकर भी बताते हैं मेरे घर में आटा गूंदने वाली मशीन है जो आटा खुद ही गूंद लेती है। जब हम आटा गूंदते हैं हमारी बॉडी के सारे जो वो ऑर्गन्स हैं, पूरी बॉडी के मसल्स हैं, वो वर्किंग कंडीशन में आते हैं, इसलिए वो हमसे बेहतर कंडीशन में है। और अगर हम अपनी कंडीशन को बेहतर करना चाहते हैं तो बजाय सारा दिन सोफे पे बैठ के अपने फ़ोन यूज़ करने के, इंस्टाग्राम स्क्रॉल करने के, जितना इंस्टाग्राम स्क्रॉल करते हैं ट्रस्ट में उतनी हम वॉक कर लें तो हमसे हेल्दी इंसान दुनिया में कोई नहीं हो सकता। क्या ख्याल है आप लोगों का?
अमूमन मैम घर वालों को कहा जाता है ना मतलब गांव में स्पेशल कि आप वॉक करें तो कहते हैं कि मतलब हमारी तो चलने फिरने में वॉक हो जाती है, जैसे वो घर के काम वगैरह होते हैं। तो क्या ये वॉक में शामिल होता है या स्पेशल तरीके से जो आम रूटीन में वक्त निकाल कर वॉक की जाती है वही?
देखें, जो सारा दिन हम चलते फिरते हैं, बेसिक वॉक करने का मतलब ये नहीं होता कि आप सिर्फ चल रहे हो। वॉक करने का मतलब ये होता है कि जो आपका हार्ट रेट है वो बैलेंस्ड है, ऊपर नीचे आ जा रहा है या नहीं जा रहा। बेसिक जो काउंट चलता है वो हार्ट रेट का ही चलता है। अगर आप पूरा दिन चल रहे हो, मैक्सिमम आप किचन से कमरे तक, कमरे से किचन तक आओगे, ख़त्म हो जाएगा। हार्ट रेट अभी शुरू भी नहीं हुआ, आपने उसको पहले ही ख़त्म कर दिया, वो वॉक में काउंट नहीं होगा। जो आप इकट्ठी वॉक करते हो, ब्रिस्क वॉक जो होती है, आप उसको काउंट करोगे। वॉक करने का भी सही तरीका ये होता है कम अज़ कम 25 से 30 मिनट वॉक की जाए, जिसमें से 2 मिनट वॉक की जाए, 1 मिनट अंदर कम अज़ कम जॉग की जाए। उससे होता ये है जैसे ही आपका हार्ट रेट फ्लक्चुएट होता है वो आपकी बॉडी में हार्ट ब्लड की सप्लाई जो है वो ज़्यादा कर देता है। जिन लोगों को अच्छी स्किन चाहिए वो ये कर सकते हैं कि वो वॉक इस तरीके से करें। जो लोग अपना वज़न कम करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं या बॉडी में अपने फूड को एब्जॉर्ब कराना चाहते हैं, वो इस तरह से एक्सरसाइज और वॉक कर सकते हैं। एक और चीज़, हमारी बॉडी जो है वो बड़ी स्मार्ट होती है। अगर हम पूरा दिन एक ही काम करते हैं तो वो उसको सेंस कर लेती है और वो फिर उस पर जो है वज़न कम करना या बढ़ाना या नॉर्मल रूटीन में चलना छोड़ देती है। इसलिए आपने अपनी बॉडी को भी एक शॉक देना होता है। जैसे फॉर एग्जांपल एक दिन आपने 20 मिनट वॉक की है तो अगले दिन कम अज़ कम 22 या 23 मिनट वॉक करें या 15 से 17 मिनट पे आ जाएं। कम अज़ कम 2-3 मिनट का जो है उसको गैप दें, क्योंकि अगर उसको लगेगा कि वो एक ही स्क्वायर में मूव कर रही है तो वो अपना weight loss करना या बॉडी को एक्टिव करना छोड़ देगी। उसे लगेगा ये तो मेरा रोज़ का रूटीन का काम है। और कोई सवाल है आप लोगों का?
अगर हमने वेट गेन करना तो किस तरह वॉक करें आप?
भाई पहले तुम खाना खाओ फिर वॉक करना, खाली वॉक करोगे तो वज़न नहीं बढ़ेगा। हाँ जी, स्टीविया, स्टीविया नेचुरल स्वीटनर है, उसका इस्तेमाल किया जा सकता है।
चीनी जो है मतलब इसका अल्टरनेट हम क्या ले सकते हैं?
वो हमारा जो है वो अच्छा, वेट गेन का लोगों में बड़ा मिसकॉन्सेप्शन ये चलता है कि अगर आप पराठे और चीनी बहुत ज़्यादा खाते हो तो आप अपना वज़न ज़्यादा बढ़ा सकते हो। आप चीनी और पराठे खा के अगर अपना वज़न बढ़ाते भी हैं तो वो कितने दिन बढ़ा रहेगा? ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीने 2 महीने, उसके बाद अगर आप छोड़ोगे तो वो एक तो ड्रॉप डाउन होगा, दूसरा आपका यूरिक एसिड कोलेस्ट्रॉल जो है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा जितना ऑयल आपने अपनी बॉडी में डाल लिया है। इसलिए अगर आपने अपना वज़न बढ़ाना है तो वो हेल्दी वेज में बढ़ाया जाए ताकि वो सस्टेन कर सके।
मैडम एक कॉन्सेप्ट ये है कि खाली पेट हमें पानी।
नहीं पीना चाहिए, तो ये किस हद तक ठीक है?
ये दो तरह के कॉन्सेप्ट चलते हैं। पहला कॉन्सेप्ट ये है कि खाली पेट पानी पीना चाहिए, दूसरा चलता है कि खाली पेट पानी नहीं पीना चाहिए। अब दोनों के रीजंस और रिसर्चेज जो हैं वो बिल्कुल डिफरेंट हैं। खाली पेट पानी पीना चाहिए इसके बारे न, नहीं पीना चाहिए इसके बारे में एक हदीस भी मौजूद है कि ये आपके जिस्म को कमज़ोर करती है, ठीक है। जबकि साइंस ये कहती है कि अगर आप उठते ही खाली पेट पानी पीते हैं तो आपकी बॉडी के जितने टॉक्सिन्स होते हैं वो बॉडी से निकल जाते हैं। दूसरी रिसर्च ये कहती है कि अगर आप उठते ही पानी पीते हैं तो आपकी बॉडी में जितने हेल्दी मटेरियल्स होते हैं वो भी बॉडी से बाहर निकल जाते हैं। तो अब हमें करना क्या चाहिए, पानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए, ये सवाल आता है।
जैसे रोज़ अफ्तारी में आपने कहा था कि खजूर और पानी के साथ, उसमें पेट खाली होता है।
बिल्कुल पेट खाली होता है, बिल्कुल। अब उस टाइम पे आपने पानी अगर आप गर्म इस्तेमाल करते हैं सुबह उठते ही तो आपकी बॉडी से उस तरह से हेल्दी मटेरियल और हेल्दी टॉक्सिन्स जो होते हैं वो नहीं निकलते, जो सिर्फ अनहेल्दी और आपकी बॉडी में जो कह लें एंटीऑक्सीडेंट्स और वो चीज़ें बन रही होती हैं वो निकल जाती हैं। जिसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं दालचीनी का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़ीरे का पानी इस्तेमाल किया जा सकता है, वो आपकी बॉडी से अनहेल्दी चीज़ों को सिर्फ बाहर निकालता है, हेल्दी को नहीं निकालता। और अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पीते हैं तो उसको अवॉइड करना चाहिए, उसका कोई बेनिफिट्स नहीं होते हमारी बॉडी को, बल्कि उल्टा हमारी बॉडी में जितनी आप कह लें कि हेल्दी डाइट या हेल्दी nutrients हमने डाले हुए होते हैं वो भी बॉडी से फ्लैश आउट हो जाते हैं।
अफ्तारी के बाद ग्रीन टी किस तरह ठीक ठीक रहती है?
ग्रीन टी हमारी जो है वो डायूरेटिक्स में आती है, जैसे कि हमारी यूरिनेशन प्रोसेस को वो बहुत ज़्यादा स्पीड अप कर देती है। अगर आप ग्रीन टी इस मकसद से पी रहे हो कि आपका वज़न कम कराए तो ग्रीन टी आपका वज़न एज सच कम नहीं करवाती, एड ज़रूर कर सकती है लेकिन वज़न कम नहीं कराती ग्रीन टी। इसके अलावा अगर आपने ग्रीन टी का इस्तेमाल करना है तो ग्रीन टी का इस्तेमाल आप अपने रात के खाने के बाद कर सकते हैं, लेकिन रमज़ान में कोशिश करें कि आधे कप से ज़्यादा ग्रीन टी का इस्तेमाल ना किया जाए। और उसमें चीनी तो ऑफ कोर्स ऐड नहीं करेंगे आप। जी।
अच्छा मैडम, एक मिथ ये भी है कि चाय पीने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, क्या ये भी ठीक है?
चाय पीने के बाद पानी इसलिए नहीं पीना चाहिए क्योंकि आपकी बॉडी जो है वो बड़ी हीट अप हुई हुई होती है। आपने गरम गरम चाय पी, ऊपर से आप नॉर्मल टेम्परेचर या ठंडा पानी पीते हैं तो बॉडी जो है वो ठंडे गरम में मिक्सअप होके आपकी बॉडी को ख़राब करेगी और आप बीमार हो सकते हैं, इसलिए पानी पीने से मना किया जाता है। अगर आपने चाय पीने से पहले पानी पीना है तो वेल एंड गुड, आप पी लेंगे तो आपकी बॉडी में ये होगा कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर आपने पानी कंज्यूम किया तो आपकी बॉडी एक स्टेबल फॉर्म में आई और फिर आपने चाय पी ली तो उसकी तासीर में बहुत हद तक फ़र्क पड़ जाता है।
Thank you.
जो वो चावल के बारे में आपने कहा था कि वो हैवी डाइट है, तो मैंने जब भी चावल सहरी में खाया तो मुझे दस ग्यारह बजे भूख।
लग जाती है। और
चावल जो है, देखें मैंने कहा है कि वो कॉम्प्लेक्स कार्ब बिल्कुल है, लेकिन चावल आपने किस चीज़ के साथ इस्तेमाल किए हैं दैट टोटली डिपेंड्स। अगर आप चावल सिर्फ खाते हो, दो प्लेट भी अगर आप खाली चावल खा लेते हो तो भी आपका पेट भरा हुआ नहीं रहेगा। चावल जब भी खाने हैं पेट भरने के लिए आपने उसके साथ या तो प्रोटीन पोर्शन यानी दो से तीन कम अज़ कम बोटी का इस्तेमाल करें और उसके साथ सैलेड का इस्तेमाल करें। नंबर टू ऑप्शन दाल चावल का इस्तेमाल करें, जिसमें किसी भी किस्म की दाल इस्तेमाल हो सकती है। सिर्फ जिन लोगों ने वज़न कम करना है वो चने की दाल का इस्तेमाल ना करें, बाकी सारी दालें इस्तेमाल की जाएँ तो आप बहुत हद तक अपने पेट को फुलफिल रख सकते हैं फॉर अ लॉन्गर टाइम। जी
मैम, ग्रीन टी के हवाले से सवाल था मेरा कि इसमें कंफ्यूजन है, लोग कहते हैं कि आप खाने से आधा घंटा पहले कंज्यूम करें ताकि आपकी डाइजेशन अच्छी हो जाए।
जी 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 ठीक है।
कुछ कहते हैं कि डायरेक्ट बात ना करें, आपकी जो एसेंशियल चीज़ें होती हैं बॉडी में वो भी सारी जाएंगी उनके, सिर्फ आपको कैलोरीज एनर्जी मिल जाती है। और उसी के साथ साथ दही का भी हमने यही कॉन्सेप्ट सुना, कोई कहता है खाली पेट खाना चाहिए, कोई कहता है नहीं लेना चाहिए, तो आप क्या कहती हैं इस हवाले से?
हम्म। अच्छा, पहले अगर हम ग्रीन टी की बात करें तो जैसे मैंने कहा है अगर पेट खाली है, आपने डायूरेटिक डायरेक्टली बॉडी में एंटर कर दिया है तो ये बहुत हद तक 95% चांसेस हैं कि आपकी बॉडी का जितना हेल्दी गट है ये उसको भी ख़राब करेगा, nutrients जो है बॉडी से उसको भी लेके फ्लश आउट हो जाएगा। ठीक है, इसलिए हमें खाली पेट तो ग्रीन टी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर हम ये कहें हमने दोपहर को लंच किया था, अब रात का डिनर हमने ज़रा हैवी करना है, हम कहीं बाहर जा रहे हैं, हाई टी है, बूफे है, तो हम उसमें ज़रा कम खाएं या वज़न ना बढ़ा लें, इसलिए हम अपनी ग्रीन टी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ट्रस्ट मी ग्रीन टी कुछ भी नहीं करती उसमें। आपने क्या खाया है उस पर डिपेंड करता है। अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी मैंने रात को ज़्यादा खाना खा लिया था तो मेरा दो किलो वज़न बढ़ गया है। अच्छा, कौन-कौन इस पे जो है वो इत्तेफाक करेगा कि आपने रात को ज़्यादा खाना खाया था तो सुबह उठ के आपका एक या दो किलो वज़न बढ़ जाता है?
वाटर वेट ज़्यादा हो जाता है।
आपका भी बढ़ता है भाई? आपका नहीं बढ़ता? अच्छा,
मेरा बारह तेरह साल से सिक्सटी एट के जी है,
बड़े लकी आदमी हैं आप।
लेकिन मेरा बेली जो है ना इसका फैट नहीं कम हुआ।
<laughs> क्योंकि आप इसको ट्रेन नहीं करते, आप किसी भी फिजिकल एक्टिविटी की तरफ नहीं जाते।
करता हूँ वॉक करता हूँ वैसे, लेकिन ज़्यादा नहीं,
अच्छा, वॉक आप करते होंगे कम अज़ कम दस मिनट, बारह मिनट या पंद्रह मिनट।
पंद्रह मिनट। हाँ
हाँ, तो आपका कार्ब्स जो है कम अज़ कम वो पहले बीस मिनट बर्न होता है, उसके दस मिनट बाद आपके प्रोटीन होते हैं और उसके बाद आपकी फैट बर्निंग की टाइम जब आता है तब तक आप घर जाके रेस्ट पे होते हैं।
जी, और बैठ के करने वाला सारा काम होता है।
इसलिए अगर आपने अपना फैट बर्न, हाँ, तो उसमें बैठ के करने वाले काम में सबसे बेस्ट एक्सरसाइज आपकी ये हो सकती है कि आप कम अज़ कम हर आधे घंटे बाद उठ के दो से चार मिनट वॉक करें ताकि आपकी बॉडी को चलने फिरने की आदत रहे और इस तरह से आपकी बॉडी फैट ना हो सके।
अच्छा, क्वेश्चन का आंसर वहीं पे ही रह गया, मैं उसको आंसर करना भूल गई। दही का इस्तेमाल जो है वो खाली पेट किया जा सकता है, इसलिए क्योंकि उसमें हेल्दी बैक्टीरियाज होते हैं, हमारे गट को हेल्दी करता है, उसमें माइक्रोब्स होते हैं जो हमारे लिए बड़े हेल्दी होते हैं। अब दही जो है अगर आप उसको बहुत ज़्यादा बलाई वाली लेते हैं तो वो आपके स्टमक पे हैवी हो जाती है, जिसकी वजह से अक्सर लोगों को डायरिया होने के चांसेस होते हैं। इवन दही से डायरिया के होने चांसेस होते हैं। अगर आप दही सुबह उठते ही खाना चाहते हैं तो आप इसबगोल के साथ खा सकते हैं या आप उसको ज़ीरे के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि वो अपने हेल्दी बेनिफिट्स जो हैं वो आपकी बॉडी में प्रोवाइड कर सके। जी, आपका क्या सवाल है?
ये वेट कितना होना चाहिए यानी?
वेट कितना होना चाहिए? आइडियली हर बॉडी का डिपेंड करता है कि उसका कितना वेट होना चाहिए, उसका बीएमआर और उसके आई बी, उसके सॉरी बीएमआई पे डिपेंड करता है कि उसका कितनी हाइट है तो उसके अकॉर्डिंग उसका कितना वज़न होना चाहिए।
नॉर्मल यानी कि साढ़े पाँच से अबव हो तो कितना होना चाहिए?
नॉर्मल लाइक फाइव फाइव से हो, अगर मेल में हम बात करें तो तकरीबन सिक्सटी सेवन, सिक्सटी टू सेवेंटी के दरमियान हो तो उसका वज़न बिल्कुल ठीक है। That totally depends of course कि आप बॉडी पे, आपकी अगर हाइट फाइव सिक्स है, फाइव सेवन है, हर हाइट के साथ वो वेट जो है वो बदलता जाता है। जी
मैम आपने कार्ब्स की बात की कि कार्बोहाइड्रेट पहले बर्न होते हैं, फिर प्रोटीन का पोर्शन आता है, फिर फैट का। जो लोग लो कार्ब पे होते हैं, जो कैलोरी डेफिसिट पे होते हैं, तो उनका भी पोर्शन पहले प्रोटीन बर्न होगा कि फैट बर्न होगा?
यप हम्म उनकी बॉडी में जितने कार्ब्स उन्होंने लिए हैं, चाहे वो लो कार्ब में है, पहले कार्ब ही बर्न होता है। ये हमारी बॉडी का एक प्रोसेस जो है वो अल्लाह ताला ने डाल दिया हुआ है कि पहले कार्ब ही बर्न होना है, उसके बाद जो है आपका प्रोटीन होना है और फिर जो है आपने फैट की तरफ जाना है। तो ये प्रोसेस एज इट इज़ अपने वे में ही चलता है, ये चेंज नहीं होता।
मैम प्रोटीन लास्ट ऑप्शन नहीं होती बॉडी की वैसे?
अगर आप नहीं, फैट लास्ट ऑप्शन होती है, क्योंकि फैट जितना स्टबन होता है ना, प्रोटीन उतना स्टबन कभी भी नहीं हो सकता। सबसे स्टबन बॉडी में आपका फैट होता है और आपका फैट, थाई फैट सबसे स्टबन होता है, क्योंकि हमारी बॉडी का सबसे बड़ा मसल जो होता है वो आपका थाई फैट होता है। और अगर आप उसको बर्न करने लगे, पहले तो किसी स्पेसिफिक चीज़ को हम टारगेट करके लॉस नहीं कर सकते, वज़न हमेशा सर से पाँव तक ही कम होता है। एक चीज़ कभी भी हम कम नहीं करते। जैसे मोस्टली लोगों में मैं देखती हूँ वो कहते हैं कि जी हम अपना पेट कम करना चाहते हैं, पेट कम नहीं होता। जैसे अभी ये बात कर रहे थे कि मेरा पेट निकला हुआ है, पेट एक, एक चीज़ कभी भी टारगेट होके कम नहीं हो पाती। आपने सर से पाँव तक ही वज़न कम होता है। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आप लोगों को बताऊं, जब हम अपना वज़न कम करते हैं, जिन लोगों ने, अगर आप में से किसी ने किया हो पंद्रह बीस किलो जब अपना वज़न कम करते हैं तो आपको अपने सारे जूते भी खुले हो जाते हैं, कपड़े तो होते ही हैं, जूते भी खुले हो जाते हैं, आपकी औरतों में रिंग्स खुली हो जाती हैं, आपकी उंगलियां भी पतली होती हैं।
अक्सर लोग इस जी जी।
मैम अगर वज़न बढ़ाना हो तो क्या किया जा सकता है? कौन सी डाइट जो है वो बेहतर होती है?
वज़न बढ़ाने के लिए आपको वही चीज़ अपनी एक प्लेट में हर चीज़ ऐड करनी है, कार्ब्स भी ऐड करने हैं, प्रोटीन्स भी ऐड करने हैं, उसके साथ वेजिटेबल, फैट, हर चीज़ ऐड करनी है। लेकिन जैसे मैंने पहले बताया, किसी भी एक स्पेसिफिक चीज़ को टारगेट करके, जैसे बहुत ज़्यादा आप कहें कि मैं पराठे और ऑयल्स खाता जाऊं, उससे बढ़ाया हुआ वज़न कभी भी सस्टेनेबल नहीं होगा। अगर आपने वज़न बढ़ाना है, डाइट हेल्दी करें, उसके साथ एक्सरसाइज करें, आपका वेट अच्छा बढ़ जाएगा।
मैं सुबह निहार मुँह उठ के सबसे पहले बाद लोग कॉफ़ी पीते हैं, ब्लैक कॉफ़ी या मीठी कॉफ़ी, तो ये कैसा है? ठीक है?
सुबह उठते ही बेड टी और बेड कॉफ़ी का जो रिवाज है ये काफ़ी कॉमन रहता है, लेकिन इसके नुकसानात जो हैं हम उससे अवेयर नहीं होते। आपकी बॉडी में ऑलरेडी 12-15 घंटे के बाद वो सो के उठती है तो उसकी में पानी की कमी ऑलरेडी हुई हुई होती है। जैसे ही आप चाय या कॉफ़ी पीते हैं तो जितना पानी बॉडी में, ब्लड सेल्स में या मसल्स में स्टोर्ड होता है वो सारा भी बॉडी से बाहर निकल जाता है और आपको पानी की कमी होना शुरू हो जाती है उस चीज़ से, तो इसलिए नहीं पीनी चाहिए।
सिर्फ यही इफेक्ट है बस पानी की कमी।
एक और
इसके अलावा आपका लिवर डैमेज होना शुरू हो जाता है। मोस्टली लोगों में किडनी डैमेज होती है क्योंकि बॉडी में पानी बहुत कम रह गया होता है। जो चाय होती है या कॉफ़ी होती है उसने जाके पानी एब्जॉर्ब करना ही करना है। अगर वो आपके सेल से नहीं कर पाती तो वो आपकी किडनी से कर लेती है।
एक शॉर्टकट के तौर पर कुछ लोग कहते हैं कि जब खाना खाते हैं कम से कम सौ कदम चलें, तो ये बात ठीक है क्या?
कम अज़ कम सौ कदम चलें वज़न कम करने के लिए।
नहीं, मतलब नॉर्मल नॉर्मल रहने के लिए कि वो आप जी
नहीं, वैसे कहते हैं कि हज़ार कदम चलें या सौ कदम चलें।
खाना खाने के फ़ौरन बाद सौ कदम अगर आप चलें तो आप नॉर्मल एक लाइफ गुजार सकते हैं।
हाँ जी जी।
ये क्वेश्चन है। अच्छा, जो भी शॉर्टकट होता है ना वो शॉर्टकट ही होता है और वो शॉर्ट टाइम के लिए ही होता है। जो लॉन्ग सस्टेनेबल गोल होता है, अगर आपने उसको अचीव करना है तो आपको लंबे टाइम के लिए ही चलना पड़ेगा और उसके लिए एफर्ट और मेहनत करनी पड़ेगी। अब वो लॉन्ग टाइम के लिए मेहनत या एफर्ट क्या हो सकती है? अगर आपने वज़न कम करना है, आप मसलन चावल खाने लगे हैं, आप एक प्लेट चावल एक टाइम पे खाते हैं, आपने जितने चावल खाने हैं आप उतने चावल अपनी प्लेट में डालें और उसमें से कम अज़ कम दो से तीन चम्मच चावल डली हुई प्लेट में से वापस डाल दें। आप हंस रही हैं, ये बड़ा अच्छा नुस्खा है कि इस्तेमाल अगर किया जाए।
बहुत मुश्किल है।
मुश्किल इसलिए है क्योंकि हमने अपने लिए इसको मुश्किल बना लिया है। देखें, अगर हम अपनी प्लेट में से दो से तीन चम्मच वापस डालना शुरू कर देते हैं तो ये एक ऐसी प्रैक्टिस है कि आपको फील भी नहीं होगा और आपका खाना और आपकी कैलोरीज ऑटोमेटिकली कम होनी शुरू हो जाएंगी। जो रोटी आप खा रहे हो, रोटी अगर आप पूरी खाते हैं तो पूरी रोटी में से आप थोड़ा सा पार्ट उसका निकाल के घर में से किसी को दे दें, नहीं तो आप अपने घर में एक ऐसी जगह बना लें जहाँ पे परिंदों का आना जाना हो, वहाँ पे आप उसको डाल दें, परिंदों का भी भला हो जाएगा, आपका भी भला हो जाएगा।
अमूमन कहा जाता है कि खाना खाने के बाद थोड़ा बहुत चलना तो वो कितनी देर तकरीबन वॉक करनी चाहिए?
मैंने जैसे बताया, अगर आपने वज़न बढ़ाना है तो खाना खाने के फ़ौरन बाद वॉक करें और एक्सेस में वॉक करें। अगर आपने वज़न कम करने के लिए वॉक करनी है तो कम अज़ कम आधे घंटे से 45 मिनट के बाद वॉक करें। जी।
अच्छा मैम, डीएम की बात की जाए, डायबिटिक मेलिटस की, तो ऑलमोस्ट सभी की फैमिली मेम्बर्स में ये डायबिटिक पेशेंट मौजूद होते हैं, जबकि ये वर्ल्ड बिगेस्ट डिजीज़ की लिस्ट में शामिल है।
हम्म, बिल्कुल।
तो डायबिटिक पेशेंट जो हैं वो रमज़ान में अपनी डाइट प्लान को कैसे बैलेंस करें, कोई दो तीन टिप्स बता दें कि वो किस तरह से कौन सी चीज़ लें या कौन सी चीज़ ना लें, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है रमज़ान में कोई ना कोई ऐसी चीज़ें भी आ जाती हैं जो उसको इफेक्ट करती हैं।
हम्म बेसिकली जब हम Diabetes की बात करते हैं तो Diabetes पेशेंट में सबसे ज़्यादा जो चीज़ चलती है वो ये चलती है कि क्रेविंग्स जो हैं चीज़ों की, जो चीज़ सामने आ जाती है वो उसको मोस्टली लोग क्रेव करते हैं। और ये तो पते की बात है, जिस चीज़ से मना किया जाए वो चीज़ ज़्यादा जो है वो आपको अट्रैक्ट करती है। हेल्दी रहने के लिए Diabetes पेशेंट्स में fruits का इस्तेमाल करवाया जा सकता है। fruits में सिर्फ केले का इस्तेमाल ना करवाएं क्योंकि रोज़ा रखने में फिर उनको मुश्किल पेश आएगी। बाकी सभी fruits जो हैं ऑलमोस्ट इस्तेमाल किए जा सकते हैं। अगर पपीता इस्तेमाल किया जाए तो बहुत ही अच्छा है, उनकी Sugar को मैनेज करेगा। दूसरा, उनको फ्राइड आइटम्स जो हैं, जैसे बाकी लोगों के लिए, वो भी फ्राइड आइटम्स को कम इस्तेमाल करें और उसके साथ जो है वो पराठों का इस्तेमाल, ऑफ कोर्स उसको भी मैं फ्राइड आइटम्स में ही लूँगी, उसका कम करें। अंडे का इस्तेमाल ज़्यादा करें, मीठे मशरूबात का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, तो रोज़े इंशाअल्लाह अच्छे गुजर जाएंगे उनके भी।
अच्छा, अंडे का इस्तेमाल सबसे बेस्ट कौन सा है? यानी सिंपल खाएं, ऑमलेट खाएं या
सबसे बेस्ट जो इसका हल है मुझे लगता है, खाने का तरीका जो है वो ये है कि आप अंडा लें, अंडे के अंदर थोड़ा सा दूध डालें, उसके अंदर बहुत सारी vegetables डालें और फिर उसको कुक करके आप खाएं। बेस्ट फॉर्म है आपके अंडे की कंजम्पशन की। उसमें होगा क्या कि बहुत सारे लोग जो अंडे से एलर्जिक होते हैं, जिनको लगता है कि वो अंडा खाते हैं तो उनकी बॉडी में गर्मी होने लग जाती है, जिसको एंड फॉर्म हम ये कहते हैं कि ब्लड प्रेशर हाई होने लग जाता है। अंडा ब्लड प्रेशर बिल्कुल हाई नहीं करता, लेकिन अगर आपकी बॉडी को हीट प्रोड्यूस करती है उसके बाद, तो आप उसके अंदर अगर ऐड कर देते हो vegetables को और दूध को, तो वो बहुत हद तक स्टेबल हो जाती है और आपकी बॉडी में इस तरह के मसाइल नहीं होते।
और आलू खाने के हवाले से कि कि आलू कम खाने से बंदा मोटा हो जाता है।
दैट इज़ ट्रू, क्योंकि आलू के अंदर जो स्टार्च कंटेंट और Sugar कंटेंट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। अगर हम आलू का इस्तेमाल उबले हुए आलू का चाहे कर रहे हों, चाहे वो फ्राइड का कर रहे हों, तो वो हम ऑलवेज फ्राइज़ की अगर हम बात करें तो हम बहुत ज़्यादा फ्राइज़ इकट्ठे कंज्यूम करते हैं। तो उसमें ये होता है कि जब हम बहुत ज़्यादा फ्राइज़ खाते हैं तो वो ऑफकोर्स हमें फ़ैट करते हैं, ऑयल भी होता है और आलू भी। अगर आलू जो है वो Sugar Patients में इस्तेमाल किए जाएँ तो उनकी भी Sugar राइज होने के चांसेस होते हैं। अगर weight loss अगर कोई कर रहा हो और वो आलू का इस्तेमाल करे तो weight loss में हिंड्रेंस कॉज करते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि आलू को ऐसे लोग अवॉइड करें। अगर किसी को ऐसा मसला नहीं है तो वो आलू का इस्तेमाल बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि आलू इंटरनेशनली वर्ल्ड वाइड सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली सब्ज़ी है, जो कि हर चीज़ में इस्तेमाल होती है और हर चीज़ के साथ एडजस्ट भी हो जाती है।
हम्म।
मैम सप्लीमेंट्स के बारे में क्या ख्याल है?
देखिए, सप्लीमेंट्स जो है कुछ चीज़ों के खाना हमारी मजबूरी होती है कि अगर हम वो सप्लीमेंट्स नहीं लेते तो हमारी बॉडी में उनकी वीकनेस हो जाती है। लेकिन I prefer अगर आप खाना प्रॉपर खाते हो, अपने खाने में सभी vegetables, fruits और चीज़ें ऐड करते हो, तो आप बहुत हद तक सप्लीमेंट्स को अपनी बॉडी में जो है वो पूरा कर लेते हो। जो यानी कि जितनी हमारी बॉडी में विटामिन्स, मिनरल्स की ज़रूरत होती है हम उसको पूरा कर लेते हैं। लेकिन अगर आप उनको नहीं पूरा कर पाते तो फिर ऑफकोर्स मल्टी विटामिन्स और सप्लीमेंट्स आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एक्सेस किसी भी चीज़ की नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हम जब भी किसी डॉक्टर या न्यूट्रिशनिस्ट को विज़िट करते हैं तो हम मैक्सिमम सिर्फ एक बार ही विज़िट करते हैं, उससे ज़्यादा हम इस चीज़ को बोझ समझते हैं कि बार बार जाना या बार बार हमें मुश्किल लगता है जाना। तो हम उस चीज़ को, जैसे मैंने आपको फॉर एग्जांपल कहा कि आप विटामिन सी का सप्लीमेंट इस्तेमाल करें, आपके मेटाबॉलिज्म के लिए हेल्दी होगा, आपकी स्किन के लिए अच्छा होगा, तो आपने विटामिन सी का सिरम आप खाते ही चले गए, सिरम कह रही हूँ सॉरी, विटामिन सी का सप्लीमेंट आप खाते ही चले गए, लेकिन किसी भी चीज़ के सप्लीमेंट को, मल्टीविटामिन को तीन महीने से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि फिर वो बॉडी में एक्सेस होने लग जाती है। अगर आपने किसी भी चीज़ को इस्तेमाल करना है तो गैप दे के इस्तेमाल करें ताकि वो आपकी बॉडी के लिए बेहतर हो सके।
अच्छा मैम, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें यह है कि डायबिटिक से रिलेटेड ही है, चूँकि उसको ज़्यादा सर्च किया जाता है इसलिए ये इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन।
जी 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 जी।
तो उसमें यह है कि एक रियलिटी है इसमें, ये एक मिथ है कि डायबिटिक पेशेंट जो हैं, ये ऑफर पूछने वाला क्वेश्चन है कि डायबिटिक पेशेंट क्या छुप के चीज़ें खाते हैं? क्या आप आपने क्रेविंग्स की बात की?
अच्छा, डायबिटिक पेशेंट जो होते हैं ना, वो वाकई छुप के चीज़ें खाते हैं। क्यों खाते हैं? इसलिए खाते हैं कि उनको पता होता है कि हमारे घर में ये चीज़ आई है और मुझे ये किसी ने ऑफ़र नहीं करानी। तो वो करते क्या हैं, रात को जिस टाइम सब सो रहे होंगे या कोई देखने वाला मौजूद नहीं होगा, वो उस टाइम पे उस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे और उनके Sugar के लेवल्स जो है वो बढ़ने लग जाएंगे। और अब वो घर पे किसी को बताते भी नहीं हैं ताकि कोई आगे से कुछ कह भी ना सके, तो वो अपनी इंसुलिन या जिस जो मेडिसिन होती है उस पर रहते हैं, तो वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट होने लग जाती है। अच्छा, इस चीज़ में मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि अगर आप मोरिंगा का इस्तेमाल करते हैं, अपनी डाइट में मोरिंगा को ऐड करते हैं, तो वो Sugar को जो उसके स्पाइक्स होते हैं उसको बहुत हद तक कंट्रोल करने में बेनिफिशियल होती है। इसलिए जो Diabetes के पेशेंट्स हैं, I always recommend them कि वो उसका इस्तेमाल लाजमी करें।
मैम मोरिंगा का बेहतरीन इस्तेमाल किस तरीके से है?
मोरिंगा का इस्तेमाल जो है अगर Sugar Patients कर रहे हैं या weight loss के लिए कर रहे हैं, तो खाने से तकरीबन आप आधा घंटा पहले जो है उसकी, अगर आपने तीनों टाइम खाना है तो आप उसकी सिर्फ वन फोर्थ टी स्पून जो है वो एक टाइम पे इस्तेमाल करेंगे।
एक कैप्सूल की सूरत में।
एक कैप्सूल आप इस्तेमाल कर सकते हैं बिल्कुल। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि जी मैं सिर्फ दिन में एक बार ही खाऊं, तो आप एक बार जो है वो आधी से थोड़ी से ज़्यादा टीस्पून जो है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं खाने से पहले।
Thank you.
एक और ये जो सुर्ख आटा होता है, जो चक्की का आटा होता है, वो प्योर खाया नहीं जाता है, तो उसमें जो वाइट आटा मिक्स किया जाता है, ये क्या ये सही है?
बिल्कुल एक गलत कॉन्सेप्ट है, जैसे मैंने पहले भी बताया कॉम्प्लेक्स कार्ब है जो आपने रेड आटे की बात की, और जो वाइट आटा है वो हमारा जो है वो सिंपल कार्ब है। अब सिंपल कार्ब का होना बॉडी में जो है वो ख़राबी पैदा करेगा या बॉडी से बहुत जल्दी जो है वो एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, तो इसलिए बेहतर है कि हम उसको यूज़ करें और जो है इस चीज़ को हम लेके चलें कि अपना जो वाइट आटा है उसको अवॉइड करें और रेड आटे को ज़्यादा लेके चलें। और ऐड ऑन चीज़ों को मिक्सिंग करना प्लीज़ छोड़ दें, अवॉइड करें। हम हर चीज़ में मिक्सिंग करते हैं, ये ना करें। और किसी का कोई सवाल है? नहीं तो हम अपना session wind up करते हैं।
लास्ट
जी,
जे एन की एक मिथ बनी और अक्सर वीडियोस में देखा सुना कि खाने के फ़ौरन बाद ना पानी पीना चाहिए और ना ही फल वगैरह यूज़ करना चाहिए, फ्रूट फ्रूट का यूज़ नहीं करना चाहिए।
खाने के फ़ौरन, जी खाने के फ़ौरन बाद पानी का इस्तेमाल इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि जो हमने खाना खाया हुआ होता है उसके nutrients एब्जॉर्ब होने का हम बॉडी में टाइम ही नहीं देते, वो पानी के साथ ही बॉडी से निकल जाते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, फ्रूट का इस्तेमाल इसलिए नहीं करना चाहिए कि हमने खाने में ऑलरेडी मीठा कंज्यूम कर लिया है, अब अगर हम फ्रूट दोबारा से मीठा खाएंगे तो वो बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा बॉडी में। I hope that was helpful for everyone और thank you so much.